और गाइस कैसे आप लोग? तो ये है guys iPhone 12 proudly made in India. ये जो iPhone 12 है फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज में परचेज किया गया यूनिट है एंड ये जो iPhone 12 है काफ़ी ज़्यादा सस्ते रेट में मिला है आप लोगों को। इसके प्राइस के बारे में भी वीडियो के एंड में बात करेंगे, लेकिन अभी भी फिलहाल गाइस फ्लिपकार्ट का जो बिग बिलियन डेज सेल है वो चालू है। तो क्या आप लोगों को iPhone 12 Made in India के लिए जाना चाहिए या क्या आप लोगों को iPhone 13 सीरीज़ के लिए जाना चाहिए? बीस पच्चीस हज़ार रुपये अभी भी iPhone 13 सीरीज़ महंगा है, तो क्या आपको iPhone 13 कंसिडर करना चाहिए तो पैसे बचा के iPhone 12 कंसिडर करना चाहिए, वो भी चेकआउट करेंगे आज के वीडियो में। ऑलराइट गाइस, तो ये है iPhone 12 का वन ट्वेंटी एट जी बी का Made in India वाला बॉक्स जो कि परचेज किया गया है फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज सेल में। जैसे कि आप लोग यहाँ पे पीछे चेकआउट कर सकते हो, iPhone 12 white colour, one twenty eight G B का variant, design by Apple in California and assembled in India. And काफ़ी सारे लोगों का इस असेंबल्ड इन इंडिया वाला यूनिट डिलीवर हो रहा है एंड असेंबल्ड इन इंडिया वाला यूनिट जो है वो डोमिनेट कर रहा है मार्केट को, because ऐसा सुनने में आया है दैट जो रिसेंट स्टेटिस्टिक्स बाहर निकले उसके मुताबिक कुछ टू लाख यूनिट्स फ्लिपकार्ट ने iPhone 12 के वन डे में सेल किए, जो कि काफ़ी एक इंसेन अमाउंट ऑफ यूनिट्स है। एनीवेज गाइस, इसके बॉक्स को ओपन करते हैं। इसका सील वगैरह ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है because ये जो फ़ोन है वो मेरा नहीं है, मेरे फ्रेंड का फ़ोन है, उसने ऑलरेडी इसको अनबॉक्स कर लिया है। लेकिन फिर भी आपको एक छोटा सा इसका ग्लिम्स बता देता हूँ वाइट कलर के iPhone 12 का। आप लोग मुझे गाइस बताओ किस तरह का लग रहा है आपको iPhone 12 का वाइट कलर। थोड़ा आपको अगर नज़दीक से बताऊँ तो कुछ इस तरह का आपको डिज़ाइन देखने मिलेगा। अगर इसके डिज़ाइन को हम लोग कंपेयर करेंगे iPhone 13 के डिज़ाइन से, तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो दैट डिज़ाइन के मामले में आपको क्या कुछ डिफरेंस यहाँ पे देखने मिलेगा। अगर पीछे से बात करें तो यहाँ पे ग्लास बैक है दोनों फ़ोन के ऊपर। iPhone 12 के ऊपर भी पीछे की साइड से ग्लास बैक है एंड iPhone 13 के ऊपर भी पीछे की साइड से ग्लास बैक है। यहाँ पे डिज़ाइन के मामले में अगर डिफरेंस को चेकआउट करेंगे तो आपको एक ही डिफरेंस देखने मिलेगा। डिज़ाइन के मामले में यहाँ पे जो कैमरा लेआउट से जो कैमरा का ओरिएंटेशन है वो iPhone 13 के ऊपर आपको डायगोनल देखने मिलता है एंड वहीं पे iPhone 12 के ऊपर आपको वर्टिकल कैमरा का ओरिएंटेशन देखने मिलता है। अभी आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करेगा अगर आपको इनमें से कौन सा जो ओरिएंटेशन है वो ज़्यादा पसंद आता है। लेकिन यहाँ पे कैमरा का ओरिएंटेशन जो है वो तो डायगोनल है, लेकिन जो कैमरा का लेंसेज है उनका साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा apple ने इंक्रीज़ कर दिया है। एंड because sensor का साइज़ यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा apple ने इंक्रीज़ किया तो लाइट ज़्यादा कैप्चर करेगा, तो लो लाइट में आपको iPhone 13 से थोड़े बेटर इमेजेस देखने मिलेंगे iPhone 12 के मुकाबले। लेकिन ओवरऑल जो iPhone 12 का कैमरा सिस्टम है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट है। कैमरा सेंसर का साइज़ तो apple ने इंक्रीज़ किया है, लेकिन जो ओवरऑल मेगापिक्सल है एंड जो एपर्चर है दोनों फोन्स के अंदर आपको सेम ही देखने मिलेंगे। 12 मेगापिक्सल का आपको वाइड एंगल लेंस देखने मिलेगा एंड 12 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने मिलेगा। एंड सेम ही चीज़ iPhone 13 के ऊपर आपको 12 मेगापिक्सल के ही दोनों कैमरास देखने मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको सेंसर शिफ्ट स्टेबलाइजेशन का भी टेक्नोलॉजी देखने मिलता है। तो जो ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन है iPhone 12 के ऊपर, उसके मुकाबले जो सेंसर शिफ्ट स्टेबलाइजेशन है वो आपको ज़्यादा बेटर स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड करेगी इन थियरी, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखने जाए तो आपको यहाँ पे भी उन्नीस बीस का ही फ़र्क देखने मिलेगा। एंड ओवरऑल डिज़ाइन में थोड़ा थिकनेस आपको iPhone 13 में ज़्यादा देखने मिलेगा iPhone 12 सीरीज़ के मुकाबले। As such day to day life में इतना ज़्यादा आपको कुछ फ़र्क नहीं मिलेगा, लेकिन थिकनेस यहाँ पे apple ने इंक्रीज इसीलिए किया है because यहाँ पे बैटरी की जो कैपेसिटी है वो apple ने इंक्रीज की है। तो iPhone 12 के मुकाबले 2.5 और ज़्यादा आपको battery backup मिलेगा iPhone 13 में apple के क्लेम्स के मुताबिक। तो यहाँ पे बैटरी लाइफ में भी apple ने इंप्रूवमेंट लाया है। अगर गाइस फ्रंट से बात करें तो यहाँ पे जो नॉच का साइज़ है वो iPhone 13 पे थोड़ा छोटा है iPhone 12 के मुकाबले, तो यहाँ पे इसका भी रैपर निकाल देते हैं ताकि हम लोग नॉच को कंपेयर कर सकें। इस फ़ोन को पहले मैं सेटअप कर लेता हूँ ताकि आपको जो नॉच का कंपेरिजन है वो मैं बता पाऊँ। तो जिसे कि आप लोग यहाँ पे दोनों फ़ोन्स की नॉच को चेकआउट कर सकते हो। एज सच आपको इतना कुछ खास यहाँ पे नॉच के मामले में डिफरेंस देखने नहीं मिलता। जो नॉच है iPhone 13 सीरीज़ पे वो अप्रोक्सीमेटली कुछ 20% स्मॉलर है iPhone 12 सीरीज़ के मुकाबले। तो यहाँ पे आप लोग क्लोजली नॉच को चेकआउट कर सकते हो। तो एज सच अगर आप लोग iPhone 12 लोगे एंड ऐसा सोच रहे हो that notch iPhone 13 पे छोटी है तो आपको ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉच के मामले में आपको ऑलमोस्ट सेम ही टाइप का एक्सपीरियंस देखने मिलेगा। अगर आप लोग कुछ दिन यूज़ करोगे iPhone 13 को तो आप भूल जाओगे that notch actual में apple ने छोटी की है यहाँ पे। इसके अलावा अगर दोनों फ़ोन के अंदर जो फ्रंट में प्रोटेक्शन दिया हुआ है सिरामिक शील्ड ग्लास का, वो भी एग्जैक्टली दोनों फ़ोन्स के ऊपर सेम है। iPhone 12 के ऊपर भी आपको सिरामिक शील्ड का प्रोटेक्शन देखने मिलता है, iPhone 13 सीरीज के ऊपर भी आपको सिरामिक शील्ड का प्रोटेक्शन देखने मिलता है। तो यहाँ पे भी दोनों फ़ोन्स में कोई भी सॉर्ट ऑफ डिफरेंस नहीं है। Build Quality में भी दोनों फ़ोन्स में कोई भी सॉर्ट ऑफ डिफरेंस नहीं है। दोनों फ़ोन्स में आपको सेम ही साइड में एल्यूमिनियम का फ्रेम देखने मिलता है, पीछे सेम ही आपको ग्लॉसी बैक देखने मिलता है, ग्लास का आपको सैंडविच देखने मिलता है। तो ऑलमोस्ट Build Quality आपको सेम ही देखने मिलेगी। Build Quality के मामले में भी आपको यहाँ पे कोई भी सॉर्ट ऑफ डिफरेंस देखने नहीं मिलेगा। एंड दोनों फ़ोन का जो वाटर रेजिस्टेंस है वो भी आपको एग्जैक्टली सेम ही देखने मिलता है। इनफैक्ट जो Display है दोनों फ़ोन्स के ऊपर, iPhone 12 के ऊपर एंड iPhone 13 के ऊपर, दोनों फ़ोन्स के ऊपर आपको एग्जैक्टली सेम Display देखने मिलता है, with same pixel resolution, with same contrast ratio, exactly मतलब Display सेम है। जस्ट यहाँ पे डिफरेंस है दैट जो ब्राइटनेस iPhone 12 सीरीज में वो आपको कम देखने मिलती है iPhone 13 सीरीज के मुकाबले। As such day to day life में आपको स्लाइटली डिफरेंस नोटिस होगा। यहाँ पे iPhone 12 की जो ब्राइटनेस है वो 625 निट्स की है एंड iPhone 13 की जो मैक्स ब्राइटनेस है वो है 800 निट्स की। तो यहाँ पे ब्राइटनेस के मामले में आपको स्लाइट डिफरेंस देखने मिलता है, स्लाइट इंप्रूवमेंट देखने मिलता है iPhone 13 सीरीज में। इसके अलावा इस Display के अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पे ये जो ब्राइटनेस आपको कब काम में आएगी, जब आप आउटडोर में दोनों फ़ोन्स को यूज़ करोगे तो आपको इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा नोटिस होगी। इंडोर्स में तो आप वैसे भी फुल ब्राइटनेस पे अपने फ़ोन को यूज़ नहीं करने वाले। लेकिन गाइस जो मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस है एचडीआर कंटेंट व्यूइंग के टाइम पे वो तो दोनों फ़ोन्स में सेम 1200 निट्स की ही है। इसके अलावा गाइस अगर Display के रिफ्रेश रेट के बारे में बात करें तो दोनों फ़ोन्स पे ही आपको सिक्सटी हर्ट्ज का Display देखने मिलता है। दोनों में से किसी भी फ़ोन पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का प्रोमोशन Display देखने नहीं मिलता। तो जो Display का ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो भी आपको सेम ही टाइप का यहाँ पे फील होगा दोनों iPhone 12 के ऊपर भी एंड iPhone 13 के ऊपर भी। इसके अलावा अगर Performance के बारे में बात करें तो दोनों ही फोन्स में आपको सॉलिड Performance देखने मिलेगा। iPhone 12 में ए फोर्टीन बायोनिक चिपसेट है apple का एंड iPhone 13 में ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट है। काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट चिपसेट है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है ए फिफ्टीन, लेकिन एज सच यहाँ पे दोनों में आपको कोई भी डिफरेंस नोटिस नहीं होगा डे टू डे लाइफ में। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो, हैवी से हैवी गेम्स खेल लो iPhone 12 के ऊपर, हैवी से हैवी टास्क कर लो, हैवी से हैवी वीडियो एडिटिंग कर लो, फिर भी iPhone 12 का जो Performance है आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। इसके अलावा गाइस iPhone 12 एंड iPhone 13 के कैमरा के कुछ फीचर्स में आपको डिफरेंसेस देखने मिलेंगे। अभी डे टू डे लाइफ के अंदर आप लोग कितना इन फीचर्स को यूज़ करते हो वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन क्या फीचर्स में डिफरेंसेस है तो सबसे पहले तो यहाँ पे जो फोटोज़ का सेक्शन ओपन है उसको हम लोग स्वाइप अप करेंगे iPhone 12 में एंड स्वाइप अप करेंगे iPhone 13 में, तो आपको एक नया फोटोग्राफिक स्टाइल्स का ऑप्शन देखने मिलता है जो कि आपको iPhone 12 में देखने नहीं मिलता। अब ये फोटोग्राफिक स्टाइल्स क्या है तो इस पर क्लिक करेंगे। बेसिकली यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड प्रोफाइल मिलता है, रिच कॉन्ट्रास्ट प्रोफाइल मिलता है, अलग अलग फोटोग्राफिक स्टाइल्स मिलते हैं। अभी ये फोटोग्राफिक स्टाइल्स एग्जैक्टली करता क्या है तो लेट्स से that आपको अगर आईफोन्स के नेचुरल फोटोज़ पसंद नहीं है, because iPhone से काफ़ी ज़्यादा नेचुरल फोटोज़ निकलते हैं, काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो iPhone के फोटोज़ होते हैं वो फ्लैट लगते हैं, तो उनको फोटोज़ में कुछ ना कुछ ज़्यादा पंचीनेस चाहिए या तो वाइब्रेंसी चाहिए, तो ये ऑप्शन apple ने iPhone 13 में ऐड किया है। That let's say आपको स्टैंडर्ड फोटोज़ iPhone से जो निकलते हैं वो पसंद नहीं है, तो आप फोटोग्राफिक स्टाइल्स में जाके अपने आप प्रोफाइल को यहाँ पे सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे है रिच कॉन्ट्रास्ट, अगर आपको ज़्यादा कॉन्ट्रास्टी इमेजेस चाहिए तो आप रिच कॉन्ट्रास्ट वाला प्रोफाइल सेलेक्ट कर सकते हो। ये कोई भी सॉर्ट ऑफ फिल्टर नहीं है, मतलब फोटो लेने के बाद कैसा हम लोग फिल्टर अप्लाई करते हैं, ये उस तरह के फिल्टर नहीं है, ये फोटोग्राफिक स्टाइल से, ये कस्टम प्रोफाइल से जिनको आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो। लेट्स से आपको ज़्यादा वाइब्रेंट फोटोज़ चाहिए तो आप ये वाली जो प्रोफाइल है उसको सेट कर सकते हो। एंड जब कभी आप अपने कैमरा एप्लीकेशन में कोई भी फोटो को क्लिक करोगे तो यही स्टाइल में आपके फोटोज़ आएंगे। अगर आपको वार्म फोटोज़ ज़्यादा पसंद है तो आप वार्म स्टाइल सेलेक्ट करके रख सकते हो, अगर आपको कूलर फोटोज़ ज़्यादा पसंद है तो आप कूल स्टाइल सेलेक्ट करके रख सकते हो। तो ये वाला जो फीचर आपको iPhone 12 में देखने नहीं मिलेगा। इसके अलावा भी गाइस एक और फीचर है जो कि है सिनेमैटिक मोड। अभी सिनेमैटिक मोड के बारे में मैंने आपको काफ़ी सारे वीडियोस में बताया है। सिनेमैटिक मोड आपको iPhone 12 में देखने नहीं मिलता है एंड सिनेमैटिक मोड आपको iPhone 13 में देखने मिलता है। अभी सिनेमैटिक मोड क्या है एग्जैक्टली उसके बारे में मैंने काफ़ी बार आपको वीडियोस में बताया, तो वही वीडियो का क्लिप प्ले कर देता हूँ ताकि आपको आइडिया जाए एग्जैक्टली सिनेमैटिक मोड क्या है।
तो एक sort of portrait mode video का ऑप्शन आप इसको बोल सकते हो, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट पोर्ट्रेट मोड वीडियो है। आपने apple के इवेंट में भी देखा होगा, apple के एड में भी देखा होगा। इसको डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा लेवल पे टेस्ट करेंगे because apple ने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बड़े बड़े क्लेम्स किए हैं दैट ये काफ़ी इंटेलिजेंट सिनेमैटिक मोड है। मतलब जो normal regular portrait mode videos का ऑप्शन आपको जो एंड्रॉयड फ़ोन्स में देखने मिलता है उस तरह का नहीं है। ये फोकस शिफ्टिंग भी कर सकता है, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट ये फोकस भी ऑटोमेटिकली शिफ्ट करेगा काफ़ी स्मूथली। यहाँ पे apple बता रहे हैं दैट रैक फोकस जो टेक्निक है उसका भी apple ने इस्तेमाल किया है। दैट अगर सब्जेक्ट है एंड then object है तो फोकस शिफ्टिंग काफ़ी ज़्यादा स्मूथली होगा। तो वो सारी चीज़ों को डीपली टेस्ट करेंगे, अलग से उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। बस कुछ छोटे छोटे मोटे सैम्पल्स मैं आपको शो कर देता हूँ ताकि आपको आइडिया आ जाए।
एनीवेज गाइस, कैमरास के फीचर्स के बारे में बात करें तो ओवरऑल तो आपको यही फीचर्स देखने मिलते हैं एक्स्ट्रा iPhone 13 में iPhone 12 के मुकाबले, लेकिन फिर भी कुछ सैम्पल्स मैं आप लोगों को शो कर देता हूँ दोनों फ़ोन्स के, ताकि आप लोगों को पता चले दैट दोनों फ़ोन्स में आपको किस तरह के इमेजेस देखने मिलेंगे, किस तरह के फोटोज़ देखने मिलेंगे। यहाँ पे जितने भी मैं आप लोगों को सैंपल शो कर रहा हूँ, कुछ सैंपल्स जो है वो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के है, कुछ सैंपल्स जो है वो वाइड एंगल लेंस के है। एंड यहाँ पे नो डाउट iPhone 13 में आपको स्लाइट इंप्रूवमेंट, स्लाइट बेटर तो फोटोज़ देखने मिलेंगे, लेकिन फिर भी iPhone 12 काफ़ी ब्रिलियंट फोटोज़ एंड वीडियोस लेता है अभी भी 2021 में। iPhone 12 नेक्स्ट 3-4 इयर्स तक भी आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा फोटोज़ एंड वीडियोस के मामले में एंड कैमरा के मामले में। Already brilliant photos and videos निकलेंगे iPhone 12 से एंड iPhone 13 से आपको स्लाइटली बेटर मिलेंगे iPhone 12 के मुकाबले, लेकिन इतने भी बेटर नहीं मिलेंगे दैट जमीन आसमान का यहाँ पे डिफरेंस हो जाए। तो गाइस ये जो मैंने आप लोगों को डिफरेंसेस बताए, इन डिफरेंसेस के अलावा दोनों फोन्स में एज सच आपको और कोई डिफरेंस देखने नहीं मिलता। फिर भी आप लोगों को एक पूरा जो कंपैरिजन का लिंक है apple के ऑफिशियल वेबसाइट का, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप लोग जाके चेकआउट कर सको। अगर मैंने कुछ मिस किया हो तो आप लोग जाके वो चीज़ें भी चेकआउट कर सको। एनीवेज गाइस, तो क्या आपको iPhone 12 सीरीज लेना चाहिए पैसे बचा के, या तो iPhone 13 सीरीज के लिए जाना चाहिए? तो ये कंप्लीटली आपके बजट के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर मैं आपकी जगह पे होता तो पैसे बचाता है iPhone 12 के लिए जाता, because iPhone 12 काफ़ी ज़्यादा सस्ते में अभी आपको देखने मिल रहा है फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज सेल में। अभी भी guys big billion days sale चालू है एंड 51,000 का कुछ अप्रोक्स आपको सिक्सटी फोर जी बी का वेरिएंट मिलेगा एंड 55,000 का आपको कुछ वन ट्वेंटी एट जी बी का वेरिएंट देखने मिलेगा। और वहीं पे अगर iPhone 13 के बारे में बात करें तो iPhone 13 स्टार्ट होता है 80,000 रुपीज़ से। ऑन टॉप ऑफ that आपको 6,000 का एच डी एफ सी का डिस्काउंट तो मिलता है, तो 74,000 का iPhone 13 है वन ट्वेंटी एट जी बी का एंड 55,000 का iPhone 12 है वन ट्वेंटी एट जी बी का। तो मैं any day 20,000 rupees save करता है एंड iPhone 12 सीरीज़ के लिए जाता है। लेकिन जैसे कि मैंने आप लोग को बताया, कंप्लीटली आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके पास बजट कम है तो आप iPhone 12 के लिए जा सकते हो, iPhone 12 आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। एंड अगर आपके पास बजट ज़्यादा है एंड आपको एक लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट iPhone ही चाहिए, आपको बजट का कोई भी इशू नहीं है, आप 80,000 रुपीज़ ईजिली स्पेंड कर सकते हो, कोई भी बजट का इशू नहीं है, तो आप iPhone 13 के लिए जा सकते हो and latest and greatest device को यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो गाइस, फ्लिपकार्ट का बिग बिलियन डे सेल अभी भी चालू है, तो अपॉर्चुनिटी अभी भी मिस नहीं हुई। प्राइसिंग नो डाउट ज़्यादा हो चुके हैं, sixty four G B variant iPhone 12 का प्राइसिंग इंक्रीज होकर हो चुका है कुछ 51 या 52,000 एंड वन ट्वेंटी एट जी बी का प्राइसिंग इंक्रीज होकर कुछ हो चुका है 55 या तो 56,000। लेकिन ये प्राइस पॉइंट पे भी iPhone 12 कंप्लीटली वर्थ है। अगर आपने फर्स्ट डे गाइस शॉपिंग की होती है फर्स्ट डे फ्लिपकार्ट के सेल में, जैसे कि मेरे फ्रेंड ने फर्स्ट डे ही iPhone 12 को खरीद लिया था, उसको iPhone 12 मिला है फिफ्टी वन ट्रिपल नाइन में एंड एक्सिस बैंक का 3,000 रुपीज़ का उसने यहाँ पे डिस्काउंट यूज़ किया था एक्सिस बैंक के कार्ड का। ऑन टॉप ऑफ दैट आप जीएसटी बेनिफिट भी ले सकते हो। यहाँ पे एट थाउजेंड रुपीज़ का जीएसटी बेनिफिट फर्स्ट डे मिल रहा था। आई बिलीव प्राइसिंग के हिसाब से जीएसटी लगता है, तो अभी अगर फिफ्टी सिक्स के आप रेट में लेते हो iPhone 12 तो आपको ज़्यादा जीएसटी बेनिफिट मिलेगा। जीएसटी के अलावा ये फ़ोन का जो इफेक्टिव प्राइस है आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ है, जो कि काफ़ी एक इंसेन प्राइस है iPhone 12 का। एनीवेज गाइस, अभी भी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं हुई तो आप अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सकते हो। तो बस ये था गाइस आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना।